Tamil Nadu के मंत्री उदयनिधि जिस कॉन्फ्रेंस में पार्टिसिपेट कर रहे थे, उस कॉन्फ्रेंस का शीर्षक क्या था? इरेडिकेशन ऑफ सनातन धर्म। यह कोई बाई चांस मुंह से निकला बयान नहीं था, यह बाकायदा एक कॉन्फ्रेंस हो रही है जिसका शीर्षक है इरेडिकेशन ऑफ सनातन धर्म। हिंदी में कहेंगे सनातन धर्म का समूल नाश। इरेडिकेशन की हिंदी हुई सनातन धर्म का समूल नाश। और ऐसा भी नहीं कि वो सीधे बयान दे रहे थे, आप सबने वो क्लिप देखी होगी, पढ़ रहे थे कागज से। इसका मतलब it was well thought after, well written, with a proper design, with a proper conclusion. और यह भी मुझे आश्चर्य हो रहा है, मुंबई में बैठक खत्म हुई और 24 घंटे में धमाका। मैं पूछना चाहता हूं कि ये उदयनिधि को किसने लिख के दिया था कागज, और इसमें इस गठबंधन का क्या रोल है? मुंबई में आपकी बैठक खत्म होती है और 24 घंटे के अंदर आप ये बोल देते हैं, कौन सी योजना बनाई थी आपने? और जब आप किसी समुदाय, किसी संस्कृति के समूल नाश की बात करते हैं, तो मैं कहना चाहूंगा, unequivocally and technically it is the case of hate speech, and we are not having any ray of hope from any government of this INDIA oblique Ghamandiya Gathbandhan. So I would like to remind that the Honorable Supreme Court of India has given an observation that they will take a suo motu cognizance of any hate speech. So I hope that the Honorable Supreme Court will be keeping an eye and will be having the strict vigil and will take appropriate step on this utterly unequivocal, damaging, violence-provoking hate speech, because it is not only insult, it is saying eradication means to finish. और मैं यह भी कहना चाहता हूं कि कई बार कहा जाता है कि we want to Digress the issue, I would like to remind to Mr. Rahul Gandhi that during his so-called Bharat Jodo Yatra, when he was passing through Tamil Nadu, he has taken in his yatra Mr. George Punia, who has openly said that he wears the shoes because he considered the land of Bharat Mata apavitra, and he doesn't want his feet to be touched on this holy land. ये दुकानदार का असली किरदार है, ये मोहब्बत के नाम पे हो रहा वोट का असली व्यापार है। और जब डाइग्रेस the issue की बात करते हैं तो मैं ये भी याद दिलाना चाहता हूं, ये आरोप लगाते हैं कि हम लोग हिंदुत्व की राजनीति करते हैं। मैं याद दिलाना चाहता हूं, जब हम प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में, जिसके ऊपर ये आरोप लगाते हैं, आज मैं पूछना चाहता हूं इस गठबंधन से, we are having the growth rate of 7.8%, which is highest among all the major economies of the world. मैं पूछना चाहता हूं, ये तथाकथित जो कहते हैं हम विकास की बात कर रहे हैं, इनके दौरे हुकूमत में एक साल बताएं जब पूरे विश्व में सबसे ज्यादा ग्रोथ रेट भारत की हुई हो। नहीं है। ये बताइए, हमारी जब जब सरकार रही है ग्रोथ रेट महंगाई की दर से ऊपर रही है। इनकी जब जब सरकार रही है महंगाई की दर ग्रोथ रेट से ऊपर रही है। अरे इनके जमाने में तो वो मजाक उड़ता था, आप सबको याद होगा, इंडिया की ग्रोथ रेट क्या रहती थी? 1.82%। And those who remember in 1980s it was ridiculed कि भारत तो 2% से ऊपर जा ही नहीं पाएगा, because it is a Hindu.